इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यानि की अतालतक के इलाज के लिए किया जाता है। यह माइग्रेन भविश्य में होने वाले दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में भी मदद करता है। प्रोलोमेट एकसेल्स और टैबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ मिलकर निर्धारत किया जा सकता है। खुराक और आवरती इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी स्थिती की गंभीरता क्या है। इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर नियमित रूप से लें। इस दवा का पूर्ण लाब प्राप्त करने में आपको कई सप्ताह लग सकते हैं और आपको इसे जीवन भर लेने की आवश्यक्ता हो सकती है। हाला कि यह महत्व पूर्ण है कि आप इसे लेना जारी रखें, भले ही आप अच्छा महसूस करें। उच्छ रक्चाप वाले अधिकांच लोगों में लक्षन नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। प्रोलोमेट एक सेल सौ टैबलेट का मुख्य दुश प्रभाव ठकान, सिर्दद, धीमी हिर्दय गती, चक्कराना और जी मिचलाना है। यह आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं। यह कुछ लोगों में सांस की तकलीफ या निम्न रक्चाप का कारण भी हो सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव की कोई समस्या है। यह उन लोगों के लिए भी उप्यूक्त नहीं हो सकता है जिनकी हिर्दय गती धीमी है, परिसंचरन की गंभीर समस्याएं है, हिर्दय की गंभीर विफलता है या निम्न रक्चाप ह गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। यह पता लगाने के लिए कि क्या यह दवा आपके उप्योग के लिए उप्यूक्त है, आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। यह सुनिश्चित क और विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद